तो स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक 3 EMA trading strategy बताने जा रहा हूँ, जिसमें जो है मैंने 3 ई एम एस को यूज़ करते हुए strategy बनाई है। तो गाइस, ये बहुत अच्छी strategy है। इसको यूज़ करते हुए आप intraday और डिलीवरी में और चाह सकते हैं तो ऑल्गो में भी जो है आप इसमें trading कर सकते हैं। ऑल्गो में जो है इसका बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस रहेगा। आप इसको ऑल्गो में लगाकर जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो गाइस, इसके अंदर जो है 3 EMA मैंने यूज़ किया है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने 3 EMA strategy लिखा हुआ है। तो 3 EMA use करते हुए इसको जो है डिजायर टाइम फ्रेम में आप जो भी टाइम फ्रेम में चाहे उस टाइम फ्रेम में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो यहाँ पर 15 मिनट्स लगा लिया है, आप 30 मिनट्स भी लगा ले सकते हैं, 1 आवर लगा सकते हैं। जितना टाइम फ्रेम आप चाह रहे हैं उतना टाइम फ्रेम आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाना मत भूलिएगा। गाइस, इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए जो है आपको यहाँ पर बेल बटन दबाना पड़ेगा, क्योंकि अगर नहीं दबाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन नहीं आएगा जब भी मैं नया वीडियो डालता हूँ। और गाइस, कमेंट कीजिए कहाँ आपको प्रॉब्लम हो रही है, ये वीडियो कैसा लगा और आ, कुछ आपको डिस्टर्बेंस हो रही है वीडियो में, कहाँ आपको जो है प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट कर कर बताइए और लाइक करना मत भूलना। तो गाइस, अगर आप मुझे कॉन्टैक्ट करना चाह रहे हैं तो ये telegram आईडी पे जो है मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और फॉलो इंस्टाग्राम पे भी जो है फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर पाइन एडिटर में कोड लिख कर रख लिया है पहले से ही। तो गाइस, इसके अंदर जो है 3 EMA strategy मैंने यहाँ पर बनाई है। देख, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, strategy में जो है मैंने लिखा हुआ है, स्टडी नहीं लिखा हुआ है। तो गाइस, यहाँ 3 EMA में जो strategy है, तो मैं इसको जूम कर लेता हूँ थोड़ा, तो इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ देख लीजिए आप, मैंने यहाँ पर जो है 3 EMA use करते हुए strategy को बनाई है। तो गाइस, इसका जो है 3 EMA condition यहाँ लिखा हुआ है मैंने, एक तो एक क्लोज 20 के ऊपर होना है, एक 25 के ऊपर होना है, एक 50 के ऊपर होना है। तो इन 3 EMA को यूज़ करते हुए strategy जो बहुत अच्छी बेहतरीन काम करती है। तो गाइस, इसके जो है पाइन स्क्रिप्ट मैं आपको लास्ट में बता दूंगा, पहले तो मैं जो है strategy का जो है कंडीशंस आपको बता देता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो मैंने इसको हाइड कर लेता हूँ, पहले तो ड्राइंग्स को मैंने हाइड कर लिया है। तो गाइस, यहाँ पर देख लीजिए आप, यहाँ पर जो है हम लोगों को लॉन्ग का कंडीशन यहाँ पर आया था निफ्टी में। तो ये निफ्टी में ऐसा कंडीशन देता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा है इंटर लॉन्ग क्रॉस ओवर। अगर क्रॉस ओवर होगा EMA 1 और EMA 2 को, यहाँ EMA 1 और EMA 2 को जब भी ये जो है अपनी कैंडल जो है क्रॉस ओवर होगी, तो जब ये जो है हम लोगों को लॉन्ग का जो है कंडीशन यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, लॉन्ग प्लस 1 लिख रहा हुआ है, तो यहाँ पर जो है हम लोगों को लॉन्ग करना है, मतलब यहाँ से जो है strategy ने लॉन्ग लिया है। तो गाइस, जैसे ये यहाँ पर इसने लॉन्ग लिया है, तो ये strategy ये काम करती है, जब भी जो है इसकी एग्जिट कंडीशन आएगी, जैसे कि यहाँ पर देखिए एग्जिट लॉन्ग, जब लॉन्ग लेने के बाद ये कब एग्जिट होगा, मतलब ये क्रॉस अंडर होगा, मतलब इन ये क्रॉस अंडर EMA 2, अगर EMA 2 के नीचे अगर आ गया है कैंडल, तो हम लोगों को जो है एग्जिट का कंडीशन यहाँ पे दे देगा। तो आप यहाँ देख लिए, तो मैंने लॉन्ग और शॉर्ट का जो है कंडीशन यहाँ पर दे दिया है और एंट्री और एग्जिट का कंडीशन भी दे दिया है दोनों कंडीशन में। तो गाइस यहाँ पर देख लीजिए आप, एक एक ट्रेड जो है हम लोगों ने नीचे आया था, यहाँ पर जो है उसका एग्जिट कंडीशन आया है। तो इसका देख लेते हैं हम लोग कितना परसेंटेज जो है हम लोगों को इसके अंदर मिल गया है। तो गाइस यहाँ पर देखिए आप, अगर आप इसे 15 मिनट टाइम फ्रेम में लेकर डिलीवरी में भी जो है कंडीशंस अगर आप लगाएंगे आपके आल्गो में या आपके डेली टाइम फ्रेम मतलब डेली intraday में, तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर जो है फोर परसेंट का जो है हम लोगों को यहाँ पर प्रॉफिट मिला है। तो गाइस जैसे आप अगर आप चाहें intraday में कर सकते हैं, नहीं तो आप डिलीवरी में long term buy today sell tomorrow का भी कंडीशन यहाँ कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको ये बात बता दूँ, ये strategy जो है ये आपको सिर्फ आल्गो में नहीं, आप लाइव trading में भी यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसे नहीं है कि सिर्फ आपको जो है आल्गो में ही यूज़ करना है। आप इस strategy को लिखकर जो है आप 3 EMA strategy को यहाँ पर आप देखिए गाइस, यहाँ पर भी आप शॉर्ट कंडीशन आया था, तो शॉर्ट कंडीशन आने से यहाँ पर हम लोगों ने एक ट्रेड ले लिया है। इसके नीचे आने के बाद आप यहाँ देख लीजिए इसका जो है एंटर हो गया, मतलब यहाँ पर जो है क्लोज हो गया है अपना कंडीशन, यहाँ पर क्लोज हो गया है। तो एंट्री एग्जिट जो है strategy के अंदर ही दिखा देता है। पाइन कोड में देखिए मैंने मैंने यहाँ पर जो है इंटर लॉन्ग को आपको बता दिया था, इंटर शॉर्ट को जो है क्रॉस अंडर, अगर इन क्रॉस अंडर होगा EMA वन और EMA two के, तो जो है हम लोगों को बाई का मतलब सेल का कंडीशन आ जाएगा। और इसका एग्जिट जो है हम लोगों को EMA three के ऊपर अगर क्लोज हो गया तो हम लोगों को जो है एग्जिट का कंडीशन यहाँ दे देगा। तो जैसे कि हम आपको दिखा रहा हूँ मैं, यहाँ पर जो है एग्जिट का कंडीशन यहाँ पर मिल गया है। तो गाइस इसमें जो है अगर आप मैनुअल trading कर रहे हैं तो आपको जो है पहले बैक टेस्ट करना पड़ेगा। बैक टेस्ट करने के बाद जो है आप इस ट्रेड को जो है अपने लाइव मार्केट में यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप इसे B T B T C U S D bitcoin में भी यूज़ कर सकते हैं। वो तो ट्वेंटी फोर सेवन मतलब trading चलते ही रहती है, तो आप उसमें भी जो है इसको बैक टेस्ट कर सकते हैं। अगर आप एक लॉट में करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी में तो बहुत अच्छा बेहतरीन जो है आप लोगों को मालूम होगा कहाँ लेना है, कहाँ जो है आप लोगों को एग्जिट होना है। तो गाइस इसको यूज़ करते हुए आप और एक कौन सा भी indicator या आपके जो प्राइस एक्शन strategy को यूज़ करते हुए आप इसमें जो है अच्छे से अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो गाइस मैंने तो अभी इसको बता दिया है आपको, ये दोनों कंडीशंस मैंने बता दिया है शॉर्ट और जो है लॉन्ग के। तो आपको हर एक जगह जो है शॉर्ट जब भी, भी आएगा तो उसका शॉर्ट कंडीशन आ जाएगा, और जब भी जो है आपको लॉन्ग कंडीशन आएगा तो लॉन्ग कंडीशन यहाँ पर आपको आ जाएगा। तो गाइस ये 3 EMA strategy जो है बहुत लोग यूज़ करते हैं, बहुत प्रोफेशनल ट्रेडर्स भी जो है इसको यूज़ करके जो है बहुत अच्छा पैसे जो है कमा सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर जो है आपको हर एक कंडीशन में जो है आपको स्टॉप लॉस का कंडीशन भी लिखना पड़ेगा। मैंने स्टॉप लॉस का कंडीशन नहीं लिखा है। अगर आपको स्टॉप लॉस का कंडीशन भी लिखना है तो आप स्टॉप लॉस का कंडीशन भी लिख सकते हैं। आप इसमें डेजिग्नेटेड क्वांटिटी दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देख लीजिए आप, इनिशियल कैपिटल कितना होना है आपको यहाँ दे देना है, और इसके अंदर ऑर्डर साइज़ क्या होना है दे सकते हैं आप। हर एक जो है आपके हिसाब से दे सकते हैं। इन, इस सेटिंग्स में जो है EMA को जो है हर एक कलर दे सकते हैं, इसकी थिकनेस दे सकते हैं, जैसे आपको चाहिए वैसे आप यहाँ दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए गाइस, अगर मैं आपको ट्रेड ऑन चार्ट्स निकाल दूंगा तो ये जो है सिग्नल्स देना बंद कर देगा। तो ये क्वांटिटी है, क्वांटिटी अगर आप निकाल देंगे तो यहाँ पर आपको क्वांटिटी नहीं देगा। तो गाइस इसका एक बेनिफिट ये होता है कि ऑल्गो में जो है हम लोगों को स्पेसिफिक परसेंटेज ऑफ इनकम आती है महीने के लिए, मंथली। जैसे मेरे आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, मतलब मैं जिनको ऑल्गो करके देता हूँ उन लोग जो है आ, महीने का जो है एक से दो हज़ार जो है डेली का कमाते हैं। मतलब मंथली जो है ट्वेंटी से लेकर फोर्टी थाउजेंड तक जो है सिर्फ ऑल्गो से ही कमाते हैं with a capital of fifty thousand. तो उन लोगों को बहुत बेहतरीन जो है प्रॉफिट मिलता है इसके अंदर। तो गाइज़ यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ आपको ये strategy कितना काम करती है, मतलब कितने जो है हम लोगों को इसके अंदर काम करता है। तो अलग अलग टाइम फ्रेम में जो है, इस टाइम फ्रेम में पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में जो है थर्टी फाइव परसेंटेज जो है हम लोगों को ये strategy जो है परसेंटेज प्रॉफिटेबल देगी। तो मैं अभी चेंज कर देता हूँ, थर्टी मिनट्स लगा लेता हूँ तो thirty six point nine nine percentage है। अगर वन आवर में लगा लेता हूँ तो ये जो है थर्टी सेवन परसेंटेज है। तो आपको डिसाइड करना है कि आपके strategy के हिसाब से, आपके माइंडसेट के हिसाब से आपको कितना जो है कंडीशन इसमें लगाना है, टाइम फ्रेम लगाना है। तो चलिए गाइस मैं इसका पाइन स्क्रिप्ट कोड जो है अभी लिख देता हूँ, तो आपको जो है समझ में आ जाएगा कहाँ से जो है आपको ट्रेड मतलब कैसे इसको जो है strategy बनाना है। तो गाइस ये अगर आप इसको लिख लीजिए, लिख लेने के बाद अगर आपको कहीं भी मिस्टेक आ रहा है तो आप मुझे कांटेक्ट कीजिए, मेरे telegram आईडी में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और पिन कमेंट्स कर दूंगा। तो चलिए गाइस इस कोडिंग को लिखना स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो जो है मैं इसको निकाल लेता हूँ। निकाल लेने के बाद गाइस तो चलिए अभी मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ।
तो गाइस मैंने तो जो है थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके जो है कोडिंग यहाँ पर लिख दी है, तो आपको समझने आ जाएगा कि कैसे आपको कोड करना है। कोड करने के बाद अभी मैं आपको यहाँ समझ, समझा देता हूँ कि, कि कंडीशंस कैसे लिखी है। तो गाइस यहाँ पर जो है ओवरले 3 EMA strategy का जो है नाम दिया गया है और overlay is equal to true दिया गया है। अगर आप फॉल्स करेंगे तो नीचे जो है आर एस आई की तरह एक छोटा सा बॉक्स ओपन होगा, वहाँ पर जो है हम लोगों को कंडीशन आएगा। तो हम लोगों को अगर कैंडल्स के ऊपर चाहिए तो overlay is equal to true करना चाहिए पड़ेगा। तो गाइज यहाँ पर जो है ई एम ए वन दे दिया है मैंने, क्लोज, क्लोज के ऊपर जो है ट्वेंटी, ई एम ए ट्वेंटी को जो है क्लोज प्लॉट करना है, ई एम ए टू को जो है ट्वेंटी फाइव को प्लॉट करना है और ई एम ए थ्री को जो है फिफ्टी को प्लॉट करना है। तो क्लोज के ऊपर ही प्लॉट होगा गाइज ये। और इसका प्लॉट कंडीशन मैंने यहाँ पर लिख दिया है ई एम ए ट्वेंटी और कलर जो है मैंने रेड ले लिया है, पहले को लाइन विड्थ टू दे दिया है। अगर आप लाइन विड्थ बढ़ाना चाह रहे हैं, अगर थिकनेस जो है बढ़ाना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पर दूसरा थिकनेस भी दे सकते हैं। तो ई एम ए टू को जो है टाइटल मैंने ई एम ए ट्वेंटी फाइव दे दिया है, कलर ग्रीन दे दिया है और लाइन विड्थ जो है टू दे दिया है। और ई एम ए थ्री को जो है आपको प्लॉट ऐसा करना है, ई एम ए फिफ्टी बोलकर जो है इसका नाम दे दिया, यहाँ पर जो है ब्लू कलर दे दिया और लाइन विड्थ जो है टू दे दिया। तो गाइस एंटर और एग्जिट का कंडीशन यहाँ पर लिख लिया है मैंने। एंटर लॉन्ग, लॉन्ग जब होना है हम लोगों को, अगर ई एम ए वन और टू को क्रॉस ओवर होना है, और एग्जिट होना है लॉन्ग को जब होगा जब क्लोज के नीचे ई एम ए टू के क्लोज के नीचे अगर क्रॉस अंडर होगा तो जब हम लोगों को एग्जिट कर देना है लॉन्ग में से। और इंटर शॉर्ट, शॉर्ट के इसमें इंटर कैसे होना है ट्रेड में, मतलब क्रॉस अंडर, अगर ई एम ए वन और टू के नीचे अगर कैंडल क्लोज हो रही है तो हम लोगों को जो है शॉर्ट का कंडीशन आएगा। और एग्जिट कब होना है शॉर्ट के अंदर, मतलब ई एम ए थ्री को जो है ऊपर से मतलब नीचे से ऊपर क्रॉस, क्रॉस ओवर करेगी तो जब हम लोगों को शॉर्ट का जो कंडीशन है वो एग्जिट हो जाना है। तो गाइज यहाँ पर जो है strategy कंडीशन लिखी है मैंने, ये दो पार्ट जो है strategy के ऊपर आते हैं। तो ये, ये पार्ट लिखने से ही जो है हम लोगों को strategy का कंडीशन वहाँ पर दिखता है। तो यहाँ पर लिख दिया है strategy डॉट एंट्री, मतलब एंट्री के लिए यहाँ पर strategy क्या लेना है, तो यहाँ लॉन्ग जाना है हम लोगों को, और लॉन्ग जाने के बाद लॉन्ग वन लिखा है, strategy लॉन्ग वन मतलब एक क्वांटिटी समझ लीजिए। व्हेन इज इक्वल कब, कब करना है, मतलब एंटर लॉन्ग, यहाँ एंटर लॉन्ग होने के टाइम पे जो है हम लोगों को करना है। फिर strategy कब क्लोज को होनी है, जब एग्जिट लॉन्ग, अगर ये एग्जिट लॉन्ग है ना, ये जब हो जाएगा तो हम लोगों को strategy क्लोज कर देनी है।
और strategy का एंट्री कब होना है शॉर्ट के लिए, जब शॉर्ट वन होना है, मतलब क्वांटिटी वन होना है, तब जब हम लोगों को इंटर शॉर्ट, ये इंटर शॉर्ट की जो क्या कंडीशन है वो होगी तो हम लोगों को strategy यहाँ पर ले लेगी। और यहाँ पर strategy क्लोज कब करना है, जब शॉर्ट जो है एग्जिट शॉर्ट हो जाएगा, एग्जिट का कंडीशन अगर वहाँ पे आ गया तो वहाँ पर जो है एग्जिट हो जाएगा। तो गाइस यही था इस पाइन कोड का जो है कोडिंग। तो अगर आपको ये पाइन कोड अगर आप लिख रहे हैं बट आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिए, नहीं तो जो है आप मेरे से भी जो है कांटेक्ट कर कर मेरे से ले सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको दे दूंगा, उस प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए और लाइक करना मत भूलना। तो गाइस चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you very much.